पे आई थी, रात को जो बारिश हुई है ना, उससे ऐसे जैसे पीछे पूरा तालाब बन गया हुआ है। और रोड पे ना तकरीबन दो दो तीन तीन फुट पानी है, जो इस पानी के साथ रोड है, पीछे बस पानी ही पानी है।
और आज बच्चे भी स्कूल नहीं गए हैं, बारिश वाला मौसम था, क्योंकि जब उनका स्कूल टाइम था ना जाने का, बारिश ही बंद नहीं हो रही थी। तो अभी उठे हैं, अभी तकरीबन बारह बज रहे हैं।
और बच्चे बोल रहे थे कि कुछ मीठा बनाएं, सवैयाँ बनाएं। सवैयाँ ख़त्म थी घर में, सूजी पड़ी हुई थी, तो मैंने कहा मैं हलवा बना लेती हूँ। आज मौसम भी ख़राब था और वैसे भी मुझे आज इतना ज़्यादा लो फील हो रहा था कि वीडियो बनाने का भी बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी मैंने कहा नहीं मैं बना लेती हूँ थोड़ी सी। और जिस किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर और कमेंट भी किया करें, क्योंकि जब हम वीडियो बनाते हैं बड़ी मेहनत से बनाते हैं और उसको एडिट करने में भी बहुत टाइम लगता है। और शायद कैमरा की सेटिंग में कोई प्रॉब्लम हो गई हुई है कि जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ ना तो ये स्क्रीन पॉप अप करती रहती है, मतलब कि एक जगह फोकस नहीं रखती है। तो खैर हलवा बस बन गया और ये मज़ेदार सा हलवा बन गया। हलवा पूरी की रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, अगर किसी को चाहिए हो तो उधर से आप देख सकते हैं।
और अभी बारिश फिर से स्टार्ट हो गई है।
और अभी ना असर के बाद का टाइम हो गया है, तकरीबन मगरिब से कोई दस पंद्रह मिनट पहले का टाइम है और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। ये लगातार बारह बजे की स्टार्ट हुई है, पहले तो कल रात पूरी रात होती रही है और आज भी बारह बजे से ऐसी स्टार्ट हुई है कि रुकने का नाम नहीं ले रही। तो मैं ऐसे ना बैठी हुई अभी मैं मोबाइल देख रही थी, यूट्यूब पे कुछ वीडियोस मेरी आंखों के सामने से गुजरी कि salma yaseen और sitara yaseen के बारे में कि खुद तो वो चलें एक दूसरे पे वो ब्लेम लगा रही हैं, एक दूसरे के लिए वीडियो बना रही हैं, अब क्या पता क्या सच है और क्या झूठ है।
लेकिन ये रिएक्शन चैनल वालों से मेरी ये शिकायत है कि उनका जो भी मसला है वो आपस में सॉर्ट आउट कर लेंगे। आप इतने गंदे गंदे रिएक्शंस दे रहे हैं, इतनी गलत गलत बातें बोल रहे हैं, उससे आपको क्या हासिल होना है? आपको व्यूज़ तो मिल जाएंगे, लेकिन ये जो आपने इतने बेढंगे से रिएक्शन दे के उन बेचारों की ज़िंदगी में जहर घोला हुआ है, आप खुदा से डरें और मतलब कि अपनी आखिरत को याद करें कि इस तरह की बातें आपको ज़ेब देती हैं कि आप यूट्यूब पे आके इस तरह की बातें, कोई सलमा को बुरा कह रहा है, कोई सितारा को बुरा कह रहा है, चलिए वो जो भी उनका मसला है वो बहनें हैं वो आपस में सुलझा लेंगी, लेकिन ये रिएक्शंस दे दे के तो आप अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए आप मतलब उनको इतना गंदा गंदा बोल रहे हो। और ना एक लाइव मेरी आंखों के सामने से गुजरी कि पाँच छः औरतें बैठी हुई हैं, उनमें से दो तीन इंडिया की हैं, कुछ दो तीन पाकिस्तान की हैं, और वो इतनी मतलब गलत गलत बातें बोल रही हैं कि यूट्यूब पे आके आप भी एक औरत हो, आपको इतना एहसास होना चाहिए कि आप औरत और आपने औरत की इज़्ज़त रखनी है, लेकिन आपको इस चीज़ का पास ही नहीं है। salma yaseen जो है वो अपने चैनल पे आके बार बार बोल रही है मेरा घर टूट गया, मेरा घर टूट गया। चले इस चीज़ का लिहाज रख लें कि किसी का घर टूट रहा है, आप उसको तो ना इशू बनाएं, उसका तो ना रिएक्शन लेके आएँ। और सितारा बेचारी है वो माफ़ियाँ मांग रही है, उसका भी आप रिएक्शन उल्ट ले रहे हैं। अल्लाह पाक ही है कि आपको हिदायत दे। तो मैं अल्लाह पाक से दुआ करूँगी कि अल्लाह पाक दोनों के दरमियान में जो भी मामला हुआ है उसको सुलझाए, अल्लाह पाक दोनों की ज़िंदगी में सुकून और इत्मीनान दे, और जो भी गलत फहमियाँ उनके दरमियान हो गई हैं उन सबको अल्लाह पाक दूर फरमाए और उनमें वैसा ही प्यार मोहब्बत जैसा पहले था उनका उनका वैसा ही प्यार मोहब्बत बना रहे। क्योंकि जब ये इतने करीबी रिश्तों में थोड़ी मतलब नफ़रत आ जाती है ना तो बड़ी ज़िंदगी अज़ाब हो जाती है, क्योंकि ये बड़े प्यारे रिश्ते होते हैं।
आप सब भी उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक उन दोनों की खुशियाँ जो है ना दोबारा वापस लेके आए। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो, उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी लाजमी करें। अब मिलूंगी इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।